हेलो दोस्तों, S.k Electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे ही रहोगे। दोस्तों मेरे पास ये होम यूज़ में जो होता है, घरों में घरेलू यूज़ में जो होता है submersible का starter, ये रिपेयर होने के लिए आया है। 1.5 एचपी की, एक एचपी की मोटर के लिए जो लगाया जाता है। और ये किसी मैकेनिक ने छेड़छाड़ भी कर रखी है। कस्टमर का कहना ये है कि भैया जब तक Green Button दबा रहे हैं जब तक चल रहा है, ये देखिए, ये देखिए Green Button जब तक दबा के प्रेस कर रहे हैं जब तक तो रिले ऑन हो रही है, मतलब अपना ये चल रहा है मोटर सिस्टम जो भी चलता है, लेकिन ये छोड़ते बंद हो जाता है। तो वो कह रहा भैया इसकी देख लियो रिले विले ख़राब तो नहीं है, किसी मैकेनिक ने कह दी कि इसकी रिले ख़राब है। तो भाई बिना जैक, बिना चेक किए, बिना कॉन्फिडेंस के ऐसा मत कहो किसी की वो रिले ख़राब है या वे ख़राब है। भाई जब तक आपको कंफर्म नहीं है ना कि क्या ख़राब है, तो जब तक किसी को बताया ना करो। चलो कोई बात नहीं, जिसने जो बता दिया ठीक है, मेरे आसपास के ही मैकेनिक है, छोड़िए। तो सबसे पहले ऐसी कंडीशन में आपको दोस्तों ये चेक करना है कि आपको कोई वायर तो नहीं जल रही है, क्योंकि ये रिले का कोई भी फॉल्ट नहीं है, क्योंकि रिले ऑन हो रही है। तो आपको ये देखना कोई वायर तो नहीं जल रही है, टूट तो नहीं रही। तो ये तो दोस्तों कंडेंसर की है, इसमें से एक कंडेंसर भी गायब है, जो मेन कंडेंसर है वो चलो डायरेक्ट वायरेक्ट करके चला रखा होगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये एक वायर यहाँ पे कट भी कर रखी है रेड वाले वायर की, एक वायर यहाँ कट भी है, लेकिन उससे पहले हम दोस्तों रेड वाले पॉइंट को एक बार चेक कर लेते हैं। रेड वाला जो ये सॉकेट होता है ना, एक तरह का स्विच होता है, सॉरी सॉकेट नहीं स्विच होता है, मतलब ये पुश, एक तो होता है हमारा ग्रीन, एक होता है रेड। रेड हमारा होल्ड रहता है, परमानेंट जॉइंट रखा रहता है, नॉर्मल क्लोज में जॉइंट रखे रखता है। तो इस पर हमें कंटिन्यूटी बीप आता है। तो ये देखिए पहली बात तो इस पर कोई बीप नहीं आ रहा, ठीक है, यहाँ देखिए कोई भी बीप नहीं है। देखिए मैं प्रेस कर रहा हूँ तो इस पर से बीप हटना चाहिए था और प्रेस छोड़ते ही ये बीप रहना चाहिए था, तो इस पर कोई बीप नहीं है, क्योंकि रेड वाले काम होता है कंडक्टर, वो जो इसके पिन लगी होती है ना उसको जोड़े रखना, रिले के जो तार होते हैं ना, जो कॉयल होती है उसके सीरीज में लगा होता है, ये उसके सीरीज में लगा होता है। इसका काम क्या होता है, जैसे रेड को दबाया तो उसकी लाइन को कट कर देता है, ठीक है। अब ये सीरीज में जुड़ ही नहीं रहा है, मतलब इसका ऐसा लग रहा है कि जुड़ ही नहीं रहा, क्योंकि इस पर हम दोनों पॉइंटों पर अगर वोल्टेज चेक करते हैं ना, सॉरी कंटिन्यूटी चेक करते हैं, तो टच में बीप साउंड आना चाहिए था, वो आ ही नहीं रहा है। तो जब तक वो नहीं आएगा तो ये हमारा ख़राब है, ख़राब माना जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इनको दोनों को आपस में टच करेंगे। अगर मैं यहाँ पे आपस में टच कर रहा हूँ, एक तो एक येलो वायर रिले से आ रहा है, दूसरा सिर्फ इंडिकेटर पे जा रहा है, सिर्फ इंडिकेटर पे और बाकी कहीं नहीं है। तो इसके साथ एक वायर भी था, देखिए अभी चला के दिखाता हूँ, ये देखिए अभी भी सेम कंडीशन है, जब तक दबा रहे चल रहा है। तो अब मैं बताऊँगा सेम कंडीशन क्यों है। ये रेड वाला बटन तो है ही है ख़राब, यहाँ से एक तार भी काट रखा है किसी ने। ये जो ग्रीन पॉइंट होता है ना, इसके ऊपरले वाले सिरे पे फेज आता है, जो कोयल पे हमारा तार जाना चाहिए, फेज वाला, न्यूट्रल उसका डायरेक्ट होता है, फेज वाला जो जाना चाहिए। तो ये देखिए वाइट वाला यहाँ से किसी ने चतुराई से एक तार भी काट रखा है। चलो हम इस तार को जोड़ लेते हैं। ये फेज जाता है और जो दूसरा पॉइंट लगता है रेड पे, भाई रेड पे दो होते हैं। इसका पूरा कनेक्शन आपको समझना है पूरा डीपली, तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको वीडियो यहाँ आई बटन पे शो रही होगी, वहाँ देख लेना जाके, ठीक है, पूरी एक एक जानकारी। अब मैं आपको बताता हूँ, रेड बटन जो होता है इसका एक जो तार होता है, एक तो जाएगा तो रिले पे, और ये जो रेड बटन का दूसरा तार जो होता है उस पर आता है फेज, ठीक है। जब पे फेज आता है ना तो वही उसको दोस्तों डायरेक्ट रखने का काम कर देता है एक तरह से। तो ये जो फेज आता है ये हमारा दोस्तों इसमें रेड बटन से टच होकर ही नहीं जा रहा है, तो जब तक टच होकर नहीं जाएगा तो रेड बटन क्या हम क्या ऐसा क्या लग रहा है कि ये हमारा किसी ने दबा रखा है, क्योंकि जब इसे हम दबाते हैं ना तब इस पे से रीडिंग खत्म हो जाती है। अब हमने ये बिना दबाए ही इस पे से रीडिंग खत्म हो रही है, तो इसका मतलब क्या है, इसके जो कंडक्टर अंदर के वो पिघल चुके हैं, वो ख़राब हो चुके हैं। तो हमने देखिए इसके साथ फेज का तार जोड़ दिया, ये देखिए, ये आप देख सकते हैं जो हमारा Green Button था इस पर फेज आ रहा था, नहीं है कोई बात नहीं, डायरेक्ट आप पोल से ले लो जहाँ न्यूट्रल फेज दिया आपने, कनेक्शन में आप समझ जाओगे। जब ऐसी कंडीशन बने ना आपके सामने कि भाई किसी भी submersible में ये प्रॉब्लम आ रही है कि ग्रीन दबाने पे जब तक दबा रहे हैं जब तक चल रहा है, और जब तक रेड मतलब ग्रीन को छोड़ रहे हैं फिर उसके बाद बंद हो जा रहा है, मतलब परमानेंट होल्ड नहीं हो रहा जैसे चलना चाहिए, तो उस कंडीशन में आपको रेड वाला जो सॉकेट ये है ना स्विच जो है, रेड वाला जो स्विच है नॉर्मल क्लोज नॉर्मल ओपन वाला, इसको आपको चेंज कर देना, हंड्रेड वन परसेंट प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा, किसी ने वायर वगैरह ना काट रखी होंगी तो। ये देखिए अब मैं आपको डायरेक्ट सेलेक्ट करके दिखाता हूँ, ये देखिए, ये देखिए खूब बोल रहा है, अब चल रहा है, बढ़िया चल रहा है। देखिए ये देखिए अब ये रिले होल्ड हो गई ना, हो गई। अब ये वायर मैं हटा दूंगा क्योंकि रेड बटन का काम होता है वायर को कट करना, हटाना। तो ये देखिए वायर को हटाया, फिर से रिले बंद हो गई। अब ग्रीन को दबाते हैं, ये देखिए रिले ऑन हो जाएगी, ये दबा दिया ग्रीन, तो रिले हो गई ऑन, ठीक है। अब जैसे ही परमानेंट मतलब जैसे चलती है चलने लगी। अब जैसे मैंने यहाँ पे ये रेड वाले पॉइंट को हटाया और ये बंद हो गई, मतलब बंद चालू। अब देखिए प्रक्रिया शुरू हो गई है, लेकिन अब बटन से करनी है, तो बस अब इसमें बटन डालना है और ये प्रक्रिया चालू। अब देखिए बटन डालती बार बहुत से यहाँ गलती करते हैं, अब मैं आपको बता दूँ गलती क्या करते हैं। ये जो आपका सॉकेट आता है ना स्विच, ये जो स्विच होता है इसमें एक कमी कर देते हैं, इसमें एक तरफ होता है नॉर्मल क्लोज, एक तरफ होता है नॉर्मल ओपन। तो ये देखिए ये ओरिजिनल ले लेता हूँ मैं, एक में आता है एनसी लिखा हुआ, एक में आता है एनओ लिखा हुआ। तो एनसी का मतलब तो होता है जो इसमें टच रहता है, एनओ का मतलब होता है जब आप प्रेस करोगे ना बटन को वो तभी पिन टच होएंगी। तो एनसी, एनसी का मतलब है इसमें जब तक टच रहना चाहिए, जब तक आप बटन को ना छेड़ो। तो जब बटन को तो आप प्रेस कर दोगे तो एनसी वाला जो पॉइंट है वो आपस में से कंडक्टर छुट जाएंगे। जब छुटेगा तो सीधी सी बात है रिले पे जो कोयल लगी हुई है वो बंद हो जाएगी, और बंद होएगी तो रिले पे जो जो कंडक्टर आपस में चिपके वो छुट जाएंगे, और छुटते ही मोटर बंद।
तो एनसी वाले पॉइंट पे आपको दोनों पॉइंट ये लगाने हैं जो आपके रेड वाले आए। ये ओरिजिनल कनेक्टर है जो आपके ये स्विच दे रहे हूँ मैं, ये ओरिजिनल है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ एन सी एन ओ, वरना दोस्तों डायरेक्ट होता है, कोई झमेला नहीं होता, ओरिजिनल में होता है ये। तो मैं इसके वायर को लगा लेता हूँ, थोड़े से लंबी छिले हुए हैं, मैं इन पर टेप लगा लूँगा बाद में, लेकिन मैं इसे लगा लेता हूँ एन सी पे, नॉर्मल क्लोज पे, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे अब हमने अच्छे से लगा दिया। अब दोस्तों मैं आपको चेक करा के दिखा देना चाहता हूँ। ये देखिए, ये देखिए आपका submersible यही है और ये मतलब starter यही है। अब देखिए ये, ये देखिए रुक गया, ये बंद हो गया, रुक गया, ये देखिए भाई, ठीक है, ओके हो चुका है। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए यार प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। आज के लिए इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।